नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं bhu pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली आई थिंक सेशन 2023 का ये पहला गुड न्यूज़ होने जा रहा है। दोस्तों, bhu pathshala सबसे ज़्यादा फेमस है सबसे पहले और सटीक इन्फॉर्मेशन के लिए। आपको यदि CUET, JEE Main, NEET और बाकी यूनिवर्सिटीज इन्फॉर्मेशन और एजुकेशनल अपडेट्स के लिए bhu pathshala पे सबसे पहले कोई भी वीडियो देखने को मिलेगा। इसी के साथ साथ हम लोग CUET की प्रिपरेशन भी कराते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे जो सेलेक्ट हुए हैं bhu pathshala के, वो हुए हैं BHU university में। तो आज इस वीडियो में हम लोग आपको बताने वाले हैं कि CUET का exam date क्या हो सकता है, क्योंकि फाइनली ऑफिशियल नोटिस आ गया है, तो इसलिए इस पर वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि कमिंग वीडियो में हम लोग डे बाय डे करते जाएंगे। एक अच्छी बात और मैं आपको बता दूं कि bhu pathshala पे कल से आपको सिलेबस देखने को मिलेगा, जिसमें हम लोग पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं CUET का, चाहे कोई भी कोर्स हो, इंक्लूडेड PG ऑल्सो, और UG के तो सभी BA हो गए, BA LLB, BCom, BSc, math, agriculture, कोई भी कोर्स हो। देखिए, ये नोटिस आया है 15 दिसंबर का, यानी कल बीते रात आया, जिसमें NTA ने अपना एक रिजर्व डेट दे रखा है। आप उसको यूं समझ सकते हो कि एस्टिमेटेड या एक्सपेक्टेड डेट है। ये नहीं कह रहा है कि हम इस डेट में आपका एग्जाम करा लेंगे, हाँ, लेकिन ये श्योरिटी दे रहा है होपफुली हम लोग इस डेट के दरमियान आपका एग्जाम करा लें। वैसे मैं कल एक मीम भी बनाया था कि बच्चे तो एग्जाम के लिए तैयार हैं, क्या NTA तैयार है? क्योंकि NTA भाई तैयारी करता नहीं है और पेपर के लिए बस तुरंत स्टार्ट हो जाता है। बाय द वे, सबसे पहला जो ये लोग अपडेट दे रहे हैं वो दे रहे हैं JEE Mains को लेके। JEE Main का दो पेपर होना है, सबको पता है। सेशन फर्स्ट जो है वो बता रहे हैं कि जनवरी 2023 में बहुत सारे डेट दे रखा है, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, ठीक है। और फिर एक रिजर्व डेट भी रखा हुआ है 1, 2, 3, वो है फरवरी का। सेकेंड है जो सेशन 2 है JEE Main का, वो है अप्रैल में, और इसका एक रिजर्व डेट वो भी अप्रैल में 13 और 15 को है। ICAR आप लोग जानते होंगे, एग्रीकल्चर वालों के लिए बहुत ही बेस्ट प्लेटफॉर्म है ये। इसमें BHU के भी 14-15 सीटें ICAR के थ्रू आती हैं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में। इनका भी अप्रैल में डेट दे रखा है, क्योंकि ICAR भी NTA कराते हैं। उसके बाद नीट का देखो यहाँ पे तो है वो इसका तो एकदम एक ही डेट फिक्स रखा हुआ है इन्होंने, सेवेंथ ऑफ मे।
और last one of the most important, आप लोग इसी का इंतज़ार कर रहे थे, वो है common university entrance test CUET 2023। 2023 CUET का जो डेट है, ये लोग बता रहे हैं कि हम लोग में भी 21 से 23 मई के बीच में, इसका जो रिजर्व है वो जून है। अब मैं आपको बताता हूं कि कितने महीने हमारे पास CUET के एग्ज़ाम के लिए हैं। आज हम लोगों ने ऑलमोस्ट 15 दिन गवा दिया है दिसंबर और इस पुराने साल का। मैं मान के चलता हूं कि पुराना साल पूरा ऐसे ही जाने देते हैं। काउंट करते हैं from January new year, January, February, March, April, May और जून। होपफुली हमारे पास अप्रॉक्स 165 डेज के आसपास है, मुझे लग रहा है 165 दिन के आसपास। तो होपफुली हम लोग अच्छा करेंगे। बाकी जिनको भी बैच ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, ठीक है, वहाँ से CUET की प्रिपरेशन के लिए ज्वाइन कर सकते हो। अभी हमारे यहाँ ऑफर चल रहा है, ओनली 50% डिस्काउंट पे आप कोर्स को ले सकते हो, यानी ट्रिपल नाइन में, नौ सौ निन्यानवे रुपये में, ठीक है, जिसमें हम लोग आपको कंप्लीट लैंग्वेज, डोमेन, जीटी सब कुछ देने वाले हैं। बहुत सारी शुभकामनाएं आप सबको। BHU Pathshala का पहला वीडियो था, बहुत सारे बच्चे नए लोग जुड़ेंगे इस वीडियो से, तो मैं आपको बता दूं कि एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक करना। BHU Pathshala च-, अ, यूट्यूब पे एक बहुत ही बेस्ट प्लेटफॉर्म है। इवन आपको इतने, अ, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देता है जो हो, मुझे नहीं लगता है कि शायद आपको कहीं देखने को मिलेगा। सो सब्सक्राइब जरूर करें इसको, ठीक है, बार बार भटकना ना पड़े, एक बार ज्वाइन करो, पूरा काउंसलिंग तक आपको काम देगा। मुस्कुराते रहें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please everyone do like and do share. Har Har Mahadev.